दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मोशन एक्टिवेटेड डिवाइस के बारे में, जिससे हम किसी बल्ब को चालू और बंद कर सकते हैं ऑटोमेटिकली। जी हाँ, एक ऑटोमेटिक सिस्टम है जिससे लाइट अपने आप चालू और बंद होता है। तो ये एक मार्केट में मिलता है जिसका आज हम टेस्टिंग करेंगे, connection करेंगे और रिव्यू देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एक मोशन एक्टिवेटेड डिवाइस है जो एसी सप्लाई पर काम करता है। ये इसके साथ कुछ जो पैकेज है, इसके साथ क्या क्या आता है मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ। ये एक वायर्स है जो connection के साथ कुछ इस तरह से दिखाई देता है। इसमें चार वायर निकलते हैं, दो ब्लू वायर है, एक येलो वाला है और एक ब्राउन वाला है। टोटल चार वायर रहते हैं इसमें। और इसको हम कहीं भी लगा सकते हैं, जैसे कि हमारे घर के जो सीढ़ी होता है, ऊपर चढ़ते हुए या नीचे आते हुए ऑटोमेटिक लाइट को चालू करना है, ऑटोमेटिक बंद करना है, इस टाइप की चीज़ों को ऑटोमेशन में लाना है तो ये मोशन एक्टिवेटेड डिवाइस बहुत कारगर होते हैं, काफ़ी अच्छा काम आता है। तो इस तरह से आप कहीं पर अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर एक माउंटिंग वाला ये ब्रैकेट दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें connection कैसे कैसे करना है। यहाँ जो ब्लू वायर आपको दिखाई दे रहा है ये कॉमन होता है इनपुट और आउटपुट के लिए। मैं आपको एक बार कंटिन्यूटी टेस्टर से भी दिखा दे रहा हूँ कि ये जो ब्लू वायर होता है ये हम इनपुट और आउटपुट दोनों में यूज कर सकते हैं। ये बस दिखाने के लिए कि ब्लू वायर एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर मैंने जैसे कि यहाँ देख रहे हैं कि चार वायर है, दो इनपुट में है, दो आउटपुट के लिए। तो आउटपुट वाला जो है वो थोड़ा छोटा रहता है, जहाँ पर हमें एक बल्ब लगाना रहेगा। तो आउटपुट में जो है कोई सा भी एक ब्लू वायर और एक येलो वायर को यूज़ करना है। तो ये ब्लू वायर और येलो वायर को हम यहाँ पर एक होल्डर में सबसे पहले लगा लेते हैं ताकि आसानी से किसी बल्ब को फिट कर सकते हैं। और दोस्तों, इसमें हम मैक्सिमम 40 वाट यूज़ कर सकते हैं। 40 वाट का एलईडी बल्ब, उससे ज़्यादा नहीं करना है, वरना इसके लिए ओवरलोड हो जाएगा। वैसे हम 9 वाट, 15 वाट, 20 वाट, 25 वाट तक भी एलईडी आसानी से घर में यूज कर सकते हैं। 40 वाट तो बहुत ज़्यादा भी हो जाता है। और जो इनपुट वाला है, जहाँ पर हमें एसी सप्लाई देना है, वहाँ पर एक ब्लू वायर और एक ब्राउन वायर है। तो होल्डर में तो सबसे पहले एक अपना एलईडी लगा लेते हैं। यहाँ मैं 9 वाट का एलईडी यूज़ कर रहा हूँ और ये अपना इनपुट साइड है। तो अपना इनपुट साइड है जहाँ पर हमें एसी सप्लाई देना है। तो सबसे पहले हम लगाने के बाद सप्लाई दे के देखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं सप्लाई दे के देख रहा हूँ, लेकिन कुछ काम नहीं हो रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं, कुछ Setting करने होते हैं जो आप अगर जानते रहेंगे पहले से तो आराम से कर सकते हैं। ये सबके साथ एक प्रॉब्लम आता है, जब तक अगर Setting सही नहीं होगा तो काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काम नहीं कर रहा है। तो क्या Setting है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं इस तरह के वायर को थोड़ा सा टाइट रखने के लिए एक टू पिन वाला जो है, टू पिन टॉप, इसको एक लगा लेता हूँ ताकि ये वायर को तुरंत कनेक्ट कर सकूँ।
और यहाँ पर सारा connection तो रेडी है, लेकिन यहाँ पर सेंसर के पीछे देखेंगे तो कुछ कुछ सेटिंग्स है। यहाँ पर थ्री वे स्विच, दो थ्री वे स्विच लगे हुए हैं। कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है, मोबाइल से स्कैन करके मैं पढ़ता हूँ तो ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर मैंने बताया कि यहाँ दो थ्री वे स्विच लगे होते हैं, यानी थ्री इस टाइप के Setting होते हैं ऊपर और नीचे में। तो ऊपर वाला जो Setting है वो लाइट का Setting है, यानी कि अगर ये लेफ्ट में सबसे पहले अगर देखेंगे तो जब बहुत ज़्यादा अंधेरा रहेगा, बहुत घना अंधेरा, तभी ये काम करेगा। अगर लेफ्ट में कर देंगे, बीच में रहेगा तो हल्का अंधेरे में भी ये काम करना शुरू कर देगा, जैसे शाम शाम का टाइम है। और ऑल डे वाला जो है राइट साइड का, ये मतलब हमेशा काम करेगा, लाइट का कोई इफेक्ट नहीं आएगा, हमें हमेशा डे एंड नाइट काम करेगा ये वाला। और नीचे वाला जो है आउटपुट का टाइमिंग Setting है। अगर Setting को सबसे लेफ्ट में रखेंगे, नीचे वाले टू वे स्विच की बात कर रहा हूँ, सबसे लेफ्ट में जो पाँच मिनट लिखा हुआ है, तो इसका जो आउटपुट है, जो बल्ब इसमें लगा रहेगा वो पाँच मिनट तक जलता रहेगा और उसके बाद अपने आप बंद हो जाएगा। अगर बीच में रखेंगे, जो वहाँ पैंतालीस सेकंड लिखा है, तब पैंतालीस सेकंड के लिए आउटपुट इसका ऑन रहेगा और उसके बाद बंद हो जाएगा। तो हमारा जो Setting है वो सबसे राइट में, एकदम राइट मोस्ट में रखेंगे, यहाँ पंद्रह सेकंड लिखा हुआ है, यानी कि पंद्रह सेकंड के बाद अपने आप बंद हो जाएगा।
तो इस तरह से आप Setting कर लेंगे। तो इसको सारा Setting होने के बाद अब मैं क्या करूँगा, इसको दोबारा टेस्ट करके देखूँगा। लेकिन एक बार हम थोड़ा एंगल भी देख लेते हैं। यहाँ पर आप एंगल देख सकते हैं इसका कि ये कितने एंगल पर काम कर, 110 डिग्री का जो है इसको क्लियर व्यू मिलता है। मतलब उसके सामने अगर आएंगे तो आसान, आसानी से चार छः मीटर के अंदर अच्छे से आपको कवर कर लेगा और इसका मूवमेंट आपको डिटेक्शन हो जाएगा, सेंसर का जो काम करता है ये। तो ये सारा connection तो मेरा रेडी है, जो Setting रहता है वो भी मेरा रेडी है। तो इसको अभी मैं लगा लेता हूँ और इसको मैं अब चालू करता हूँ। स्टार्टिंग में तो ऑन रहता ही है, ये देखिए ऑफ हो गया, मतलब रेडी है ये। थोड़ा सा इसके सामने अपना हाथ ले आता हूँ, ये देखिए ऑन हो जा रहा है। जैसे मैंने पाँच सेकंड का Setting लगाया था, ये देखिए कुछ देर में ही बंद हो गया, कुछ सेकंड में। तो इस तरह से आप इसको अपने घर में, बेडरूम में, किचन में, सीढ़ी में, हॉल में कहीं भी लगा सकते हैं। ये ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है मोशन का, ये एक PIR motion sensor है। तो ये दोस्तों इस तरह के वीडियो हम लाते रहते हैं, थोड़ा सा आपके लिए मेहनत करते हैं तो Like ज़रूर बनता है इस वीडियो के लिए। किस तरह से और आपको वीडियो देखना है, किस तरह के, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसे ही ढेरों जानकारी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।